अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी मोगलाई डिश जिसका नाम है मुगलाई चिकन ग्रेवी कहिए, मुगलाई चिकन हांडी कहिए। बहुत ही बेहतरीन झटपट घर पर आसानी से तो बनती है, बट बड़ी लजीज बनती है, बाजार से यानी रेस्टोरेंट से बेहतर बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये तकरीबन 600 ग्राम धोई हुई चर्बी निकाली हुई चिकन है, हड्डियों के साथ है और थोड़े बड़े पीसेज हैं, आप देख सकते हैं। आप छोटे करवा सकते हैं और आप 500 ग्राम चिकन भी ले सकते हैं। इसमें मसाले डाल देते हैं मैरिनेट करने के लिए। यहाँ पर मैंने डाला है आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, आप चाहें तो स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आप कम भी डाल सकते हैं कश्मीरी वाला। और एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला पाउडर और तकरीबन ये है अदरक लहसुन का पेस्ट दो छोटे चाय के चम्मच और तीन टेबलस्पून गाढ़ी दही डाल दीजिए। और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर। अब गरम मसाले का पाउडर आप एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मैरिनेट करने के लिए एक घंटे के लिए ढककर फ्रिज में रख दीजिए। तब तक हम आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। हांडी लीजिए या कढ़ाई ले लीजिए, इसके अंदर तेल डाल दीजिए थोड़ा ज़्यादा और इसमें 200 ग्राम बारीक स्लाइस करी हुई प्याज डालकर इसे बार-बार चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। लाइट गोल्डन ब्राउन होए तक फ्राई करना है, हम जो बिरिस्ता बनाते हैं वैसा। जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल निकाल कर साइड पर रखते जाइए। और ये आप देख सकते हैं जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो तभी ही निकालना है, ज़्यादा डार्क मत कीजिएगा, नहीं तो जब अगर आप डार्क करते हैं ना तो वो बाहर आके भी पक रही होती है प्याज, जैसे आप जानते हो, तो वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगी और ज़्यादा डार्क होने से हमारा जो सालन है उसका टेस्ट ख़राब यानी कि कड़वा हो सकता है। तो जब लाइट हो गोल्डन ब्राउन तभी ही निकाल लीजिए। चलिए मैंने सारा निकाल लिए हैं और ये तेल के अंदर मैंने थोड़ा सा तेल निकाल लिया क्योंकि इतने पूरे तेल में तो हम बनाएंगे नहीं। थोड़ा तेल निकाल कर साइड पर रख दीजिए। इसके अंदर दो टेबलस्पून मैंने ये डाल दिया असली घी, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। ये देखिए ये प्याज थोड़ी सी कलर चेंज हुआ ना, आप देख सकते हैं। अब यहाँ चूल्हा फास्ट आंच पर है और ये जो चिकन मैरिनेट करके एक घंटे से रखी हुई है ये सारी डाल दीजिए और इसे स्लो से मीडियम आंच के दरमियान इसे बार-बार चलाते हुए पका लीजिए। पहले तो मैंने एक दो मिनट फास्ट आंच पर ही रखा है सो that थोड़ा सा भुन जाए। जब एक दो मिनट हो जाते हैं तो इसे मैं स्लो से मीडियम आंच रख कर थोड़ी सी दूसरी प्रिपरेशन के लिए चली जाती हूँ, लेकिन बीच-बीच में मैं एक दो बार चलाऊंगी हाँ इसे।
एक जार के अंदर ये तकरीबन 12-13 बादाम है, छिलके निकाले हुए हैं और इन्हें डाल दीजिए मिक्सर जार के अंदर। तकरीबन वो काजू है वो भीगे हुए थे वो भी, और तकरीबन समझिए ना 14-15 है, छोटे-छोटे हैं, आपके बड़े हों तो 8-10 लीजिएगा। और इसके अंदर डाल दीजिए इसे भी। तकरीबन यहाँ पर मैंने लिए है 200 ग्राम दही और अच्छी गाढ़ी दही है, ये डाल दीजिए इसके अंदर। और जो बिरिस्ता हमने बनाकर रखा है वो आधा इसमें से डाल दीजिए और इस सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से बारीक हुए तक एकदम अच्छा पतला टेक्सचर हो जाए, यानी कि क्रीमी टेक्सचर हो जाए, वहाँ तक इसे पीस लीजिए ऐसे। चलिए अब हम चिकन पर आ जाते हैं। तो चिकन तकरीबन स्लो से मीडियम आंच के दरमियान में अच्छे से भून चुकी है, मसाला भी भून चुका है। तो एक बार मैंने चला लिया, चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और साइड पर जो रखा है मसाला जो हमने पीस कर रखा है काजू बादाम और दही का, ये डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए 2-3 मिनट तक भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता। 2-3 मिनट लगेगी। जब 2-3 मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ सबसे पहले आधा कप पानी मिक्सर जार के अंदर चलाकर डाल दीजिए। अब आप चाहें तो एक साथ ही डाल दीजिए। अब मैं इसके बाद एक बार चला ली मैंने आधा कप पानी डालने के बाद, फिर से मैंने पौना कप पानी डाला, मतलब टोटल मेरा पानी था सवा कप। अब आप चाहें तो टोटल 1 कप पानी डाल दीजिए इसमें। ये टोटली आपके ऊपर है क्योंकि आपको कितनी ग्रेवी चाहिए ये आप देखिए। अब इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाता है स्लो आंच करके तकरीबन 11-12 मिनट तक स्लो आंच पर ढका हुआ पकने दीजिए। चलिए तकरीबन 11-12 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हल्का हल्का तेल भी ऊपर छूटने लगा है। तो यहाँ पर मैं दूसरी चीज़ें डाल देती हूँ। जो प्याज है जो हमने बिरिस्ता साइड पर रखा था उसे हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए। ये एक छोटी चाय की चम्मच कसूरी मेथी को भी हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ चुटकी भर तंदूरी रेड फूड कलर। आपने नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं। यहाँ आप नमक भी एडजस्ट कर सकते हैं और इसे एक बार चला लीजिए और इसे ढक कर तकरीबन फिर से 10-11 मिनट तक पकने दीजिए। आप तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता और चिकन नहीं गल जाती। चलिए तकरीबन 12-13 मिनट हो चुके हैं, चिकन बढ़िया सी गल चुकी है, तेल ऊपर आ चुका है। तो यहाँ पर ये बन गई है हमारी चिकन हांडी। मैंने नमक एडजस्ट नहीं किया है अभी तक, तो मैं यहाँ थोड़ा नमक डाल देती हूँ ग्रेवी के भाग का, आप पहले भी डाल सकते हैं और इसे चला लीजिए। अच्छा, मैंने टोटल सवा कप पानी डाला था, आप चाहें तो 1 कप या पौना कप भी डाल सकते हैं। मैंने सवा कप क्यों डाला था, वो इसके लिए डाला था क्योंकि मैं उसी समय सर्व नहीं करती हूँ, मैं थोड़ी देर के बाद फिर से गर्म करने के बाद फिर सर्व करती हूँ। तो थोड़ी ठंडी हो जाती है तो आप भी जानते हो कि थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। फिर उसके बाद में पानी डालना और ये डालने का कोई मतलब नहीं बनता है, इसके लिए मैं हमेशा थोड़ा पानी ज़्यादा ही डालती हूँ। आप उसी समय सर्व कर रहे हो तो आप 1 कप या पौना 3/4 कप ही डालिएगा पानी। चलिए चूल्हा मैंने कर दिया बंद और इसमें 3-4 हरी मिर्चियों को स्लिट मारकर डाल दीजिए।
अदरक को बारीक कटा हुआ ऐसा डाल दीजिए और खूब सारी बारीक कटी हुई कोतमीर डाल दीजिए। अब मैं तो चूल्हा कर दी हूँ बंद, लेकिन इसके ऊपर से मैं डाल रही हूँ फ्लेवर्स के लिए। अब आप चाहें तो चूल्हा स्लो पर रख कर इन्हें डालकर, ये तीनों चीज़ डालकर मिक्स कर लें और एक दो मिनट दम पर इन्हें ढककर रहने दीजिए स्लो आंच पर, तो इनके भी फ्लेवर छूटेंगे तो आपको उनका मज़ा आएगा, टेस्ट आएगा। बट मैंने वैसा नहीं किया, आप वैसा कर सकते हैं। तो ये बन गई हमारी मुगलाई चिकन हांडी, गर्मा गर्म रेडी है सर्व करने के लिए। अब हरी मिर्चियाँ, लाल मिर्चियों का पाउडर अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। ग्रेवी ज़्यादा हो जाए तो इसे मीडियम आंच करके सुखा लीजिए, तब तक पकाइएगा जब तक तेल नहीं छूट जाता। और अगर आपको लगे कि ग्रेवी कम है तो अब पानी मत डालिएगा, अब थोड़ा सा दूध डाल दीजिएगा और उसे उबाल खिलाकर स्लो आंच पर तकरीबन समझिए ना चार पाँच मिनट तक स्लो आंच पर ढककर पकने दीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इसके लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।